आपको पता ही होगा कि कल वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको led bulb का रॉ मटेरियल दिखाया था, जिसको मैंने दिल्ली से मंगवाया था। तो उसी माल के अंदर मैंने ये वाली बैटरी भी मंगवाई थी 10 पीस। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको इन्हीं बैटरी के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा है कि सर आपने जो बैटरी मंगवाई है वो ओरिजिनल है या फिर लोकल है, इस बैटरी को हम कहां कहां पे यूज कर सकते हैं, और सबसे बड़ी बात कि इस बैटरी का क्या प्राइस है। क्योंकि कल की वीडियो के अंदर मैंने किसी भी सामान का आपको प्राइस नहीं बताया। उसका कारण ये था फ्रेंड कि मेरे को भी क्लियर नहीं था कि कौन सा सामान कितने रुपए का मिला है। वो सारा कुछ लिस्ट देखने के बाद मुझे पता चला है। तो आने वाली वीडियो के अंदर एक एक सामान मैं आपको दिखाता रहूँगा और उनका प्राइस भी आपको बताता रहूँगा, ताकि आपको सारी चीज़ साथ के साथ क्लियर होती रहे। तो आज की वीडियो के अंदर हम बात करते हैं इस lithium ion battery के। तो इसके टोटल मैंने 10 पीस मंगवाया था, जिसमें से एक पीस बैटरी हमारी बिक भी चुकी है। तो टोटल हमारे पास अभी फिलहाल 9 पीस बैटरी है। अब ये जो इस टाइप की बैटरी होती है फ्रेंड, ये है हमारी जो AC DC bulb आते हैं ना कंपनी वाले, उसके अंदर यूज होती है, उसके अंदर यही वाला कनेक्टर हमारा यूज होता है। तो ये जो बैटरी है ये 100% ओरिजिनल बैटरी है। अब कैसे आप क्लियर करोगे ओरिजिनल है कि लोकल है, उसका भी तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो इस बैटरी का अगर आपको AC DC bulb के अंदर यूज करना है तो कर सकते हो। अब काफ़ी सारे लोग कमेंट करके ये भी पूछ रहे थे कि क्या सर इस बैटरी को हम तो हमारे ब्लूटूथ स्पीकर आते हैं उसके अंदर यूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो आप उसके अंदर भी यूज कर सकते हो। उसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो कनेक्टर है ये चेंज करना पड़ेगा। एक बार मैं आपको दिखा दूं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। ये देखिए मेरे पास टी जी एक सौ तेरह ब्लूटूथ स्पीकर का बोर्ड है। अब इसके अंदर अगर हम इस बैटरी को लगाना चाहें तो देखिए क्या दिक्कत आएगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारी बैटरी लगती है, तो इसको अगर मैं इसके अंदर लगाना चाहूँ तो यहाँ पे ये इसके अंदर घुसेगा ही नहीं, क्योंकि ये कनेक्टर हमारा बड़ा है और ये कनेक्टर हमारा छोटा है। तो यहाँ पे जैसे कि मेरे पास ये जो स्पीकर वाली एक बैटरी है, तो यहाँ पे देखिए ये कनेक्टर इसके अंदर इजीली आ जाएगा। ये देखिए इसके अंदर इजीली आ गया, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। तो फ़र्क कहाँ पे है, फ़र्क इसके अंदर यही है, बैटरी हमारी सेम है, सेम वोल्टेज की है, बस फ़र्क इसके आगे के कनेक्टर का है। ये हमारे बड़े साइज़ का कनेक्टर है और ये हमारे छोटे साइज़ का कनेक्टर है, बस इतना ही इसके अंदर फ़र्क है। अगर आपके पास इस टाइप का बड़े कनेक्टर का ये बैटरी है तो आप क्या कर सकते हो, कोई पुरानी बैटरी ले सकते हो, उसका इस वायर को निकाल के इसके अंदर जोड़ सकते हो प्लस माइनस देख के, और अपनी इसी बैटरी को किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर के अंदर यूज कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको देख लेनी है, ये चीज़ मैंने बता दिया, क्योंकि इस टाइप की जो मैंने बैटरी मंगाई है ये स्पेशल हमारी AC DC bulb के लिए मंगवाई हुई है, क्योंकि काफ़ी सारे कस्टमर भी मांगते हैं और मैं खुद भी led bulb repair करता हूं, तो उसके अंदर मुझे इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब चलिए इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये जो बैटरी है ये ओरिजिनल है कि नहीं है। तो देखिए इसके ऊपर कहीं लिखा हुआ तो नहीं है कि ये ओरिजिनल है कि लोकल है। इस तरीके से देखने में तो आपको ऐसे लगेगा ओरिजिनल है। तो इसकी एक पहचान ये है कि आप इसका वेट कर सकते हो। तो वेट करने के लिए देखिए मेरे पास ये एक वेटिंग मशीन है, तो यहाँ मैं आपको वेट करके दिखाता हूँ इस बैटरी का। तो यहाँ पे देखिए इसको मैं ऑन करूँगा, ये मैंने ऑन कर लिया है, आप देख लेना सारी चीज़ें मैं साफ-साफ आपको दिखा रहा हूँ सारा कुछ। तो यहाँ पे हम इस बैटरी को इस तरीके से रख देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सैंतालीस ग्राम के आसपास इस बैटरी का वेट है और ये हमारी जेन्युइन ओरिजिनल बैटरी है। इसको मैंने ओरिजिनल सर्किट से निकाला हुआ है, तो आप इस तरीके से देख सकते हो। और ये जो मैंने बैटरी मंगाई है इसके ऊपर कुछ लिखा हुआ नहीं है, लेकिन ये ओरिजिनल है कि नहीं है ये इसके वेट से आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे हम इस बैटरी को भी इस तरीके से रख देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस बैटरी का भी वेट सैंतालीस ग्राम है। तो ये बैटरी हमारी ओरिजिनल है, हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है। अब इसके अंदर एक चीज़ आपको देखनी होती है कि जब भी आप मार्केट से इस टाइप की बैटरी देखते हो ना, तो उसके अंदर क्या होता है कि कई बार रीयूज सेल आपको देखने को मिलते हैं। तो ये जो बैटरी है ये रीयूज सेल वाली है कि नहीं है, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर के रैपर को खोलना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा कि ये बैटरी है तो ओरिजिनल लेकिन रीयूज है या फ्रेश बैटरी है, ये आपको तभी पता चलेगा जब आप इसके रैपर को खोलोगे। तो चलिए मैं आपको इसके रैपर को भी खोल के दिखा दूँ ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाए कि मैंने जो बैटरी मंगवाई है ये सच में ओरिजिनल है या फिर वैसे ही रीयूज बैटरी मिल गई मेरे को। तो ये चीज़ आपको दिखाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर हम बैटरी तो वेट वाली ले आए लेकिन उसके बाद भी हमें बैकअप नहीं मिल रहा, उसका क्या कारण है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको इसका रैपर खोल के दिखा रहा हूँ इस तरीके से। ये बिल्कुल फ्रेश बैटरी है और एकदम नई बैटरी लगी हुई है। अगर रीयूज बैटरी होती है तो यहाँ पे आपको इतनी सफाई नहीं मिलेगी, यहाँ पे आपको कोई भी सफाई नहीं मिलेगी, यहाँ बिल्कुल साफ क्लियर है, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से एकदम फ्रेश बैटरी है। और स्टिकर को मैं हटा देता हूँ तो यहाँ पे देखिए स्टिकर को हटाने के बाद यहाँ से भी बिल्कुल ये फ्रेश है, कोई भी जंग वगैरह कुछ भी नहीं लगा हुआ, एकदम फ्रेश है यहाँ से। और इस साइड से भी मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए यहाँ पे भी कोई जंग वगैरह कुछ भी नहीं लगा हुआ, एकदम सब कुछ फ्रेश आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस तरीके से ये जो बैटरी है भाई आप इस पर विश्वास कर सकते हो, ये हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल बैटरी है और अच्छा खासा आपको बैकअप मिलने वाला है। और ये बाईस सौ एम एच की हमारी एक बैटरी है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर आप इस बैटरी को मंगाना चाहो तो मंगा सकते हो। अब मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि जहाँ से मैंने बैटरी को मंगाया आप वहीं से मंगाओ, आपको जहाँ से भी ठीक रेट मिले और अच्छे प्राइस में मिले और ओरिजिनल चीज़ मिले आप वहीं से मंगाओ। मैंने तो जहाँ से मंगाया मैंने आपको सब कुछ दिखाई दिया है, फिर भी अगर आप उनसे माल मंगवाना चाहते हो तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उनका कॉन्टैक्ट नंबर दे सकता हूँ, वहाँ से आप एलईडी का सारा रॉ मटेरियल मंगवा सकते हो। Umeed Karta Hu फ्रेंड कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।